जय श्री राम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नए व्लॉग में, जिसमें मैं आपको बताने जा रहा हूँ राजस्थान में स्थित चांद बावड़ी के बारे में, जिसका निर्माण सन नौवीं शताब्दी में हुआ था। और यह एक हिंदू मंदिर है और साथ ही में इसमें महल है, जो आपको सामने दिख रहा है। ये एक महल के राइट साइड का हिस्सा है और मैं आपको फ्रंट साइड में से दिखाऊँगा। और ये आपको दिख रहा होगा, ये मंदिरों के टूटे हुए अवशेष हैं, ये स्तंभ हैं जिनको आज संरक्षित किया गया है। और इन पे आपको हिंदू देवी देवताओं की नक्काशियाँ दिख रही होंगी। एक बावड़ी का दृश्य है जिसमें आपको सामने बावड़ी और उसकी सीढ़ियाँ दिख रही हैं। देखिए दोस्तों, सामने आपको दिख रहा होगा कि किस तरह हमारे मंदिरों के टुकड़े गिरे हुए हैं। आज इनको ये एक पोल है और ये सामने आपको एक खिड़कियाँ दिख रही होंगी जिनमें होकर राजा महाराजा बाहर देखा करते थे। और ये एक पूरा एक मूर्ति है जिसमें आपको एक अति सुंदर नारी दिख रही होगी और पीछे को भी ऐसे ही बहुत सारी मूर्तियाँ गिरी हुई हैं। अब आप देखिए सामने ये विष्णु भगवान है जिनके हाथ में त्रिशूल चक्र लिए हुए ये हमारे, ये भी एक विष्णु भगवान की ही मूर्ति है जिसमें देखो इनके हाथ में कमल का फूल है और सुंदर वस्त्र पहने हुए हैं। ये एक पूरा पत्थर है जिसको काट के दर बनाया गया है बहुत ही सुंदर तरीके से। इसमें आपको देखिए बहुत ब्लॉक दिख रहे होंगे, इन ब्लॉकों को इनमें लोहा भरा जाता था पिघलाकर। ये ब्रह्मा जी की मूर्ति है जिसमें ब्रह्मा जी कमल के पुष्प पर बैठे हुए हैं और इनके हाथ में आपको फूल दिख रहे होंगे कमल के। और ये रिद्धि और सिद्धि दोनों माताएँ हैं इनके अगल-बगल में। और अब अंदर चलिए, देखिए ये एक पूरी मूर्ति है जिसमें बहुत सारे देवी देवताओं को दर्शाया गया है। मुझे क्लियर नहीं समझ में आ रहा कि वो किस भगवान की मूर्ति है। और अब देखिए ये बावड़ी का नमूना एक इतनी खूबसूरत बावड़ी है कि आप इसके अंदर जाने को नहीं दिया जाता, नहीं तो मैं आपको अंदर जाके दिखाता। और ये सामने दिख रहा है जो पूरा तीन मंजिल का महल है। इस महल में आपको दिख रहा होगा कि कितनी बारीकी से काम किया गया है। नीचे तक देखिए भगवान की मूर्तियाँ विराजमान है जिसमें एक साइड गणेश जी और दूसरी साइड मुझे नहीं दिख पा रहा था, तो इस वजह से समझ में नहीं आया कि वो कौन थे।
और पहले तो इसमें नहाने तक नहाते थे लोग, पर अब इसमें सरकार ने बंद कर दिया है नहाने के लिए। लोकल आदमी थे वो बता रहे थे मेरे को कि ऐसे ऐसे होता था भैया यहाँ पे, और कई बार कई लोग मर गए थे, तो उस वजह से अब नहाने नहीं दिया जाता इसके अंदर। चारों तरफ जाल लगा हुआ है और ये पूरा तीन मंजिल का महल है और ये पंद्रह सौ सीढ़ियाँ हैं जो भूल भुलैया का एक शानदार नमूना है। आप इसमें ऐसे होता है कि आप अगर एक बार जिस सीढ़ियों से नीचे चले जाओगे तो दोबारा उस सीढ़ियों से ऊपर नहीं आ पाओगे। और साथ ही बहुत मतलब बहुत अच्छी जगह है देखने के लिए। इतिहास मिटाने की भव्य कोशिशें की गई पर वो मिटा नहीं पाए। उन्होंने हमारे बहुत सारे मंदिरों को तोड़ा गया। आप देखिए कौन से मंदिर, आप बताइए कौन से मंदिर के प्रस्तुति की गई है। साउथ में जो मंदिर है सेम ये उस मंदिर की तरह बनाया गया है। अब आप मुझे उसका नाम बताइए कमेंट बॉक्स में कि वो कौन सा मंदिर है। और इसमें देखिए एक छोटे से बच्चे को दर्शाया गया है जो कि पीछे की तरफ अपने सिर को करके बैठा हुआ है। देखिए, और ये ए, हाथी की मूर्ति है, इसमें पत्थर पर हाथी को दर्शाया गया है। देखिए ऐसी बहुत सारी मूर्तियाँ हैं इसमें, सुंदर सुंदर बहुत सुंदर मूर्तियाँ हैं जिनमें आज भी इनकी सुंदरता प्रकट की हो रही है। इनको आज बने हुए 1200-1300 साल हो गई, पर फिर भी आज भी इनकी चमक बिल्कुल वैसी की वैसी है। आपको मैं एड्रेस बता देता हूँ कि ये कौन सी जगह है। ये राजस्थान में दौसा ज़िले में स्थित आभानेरी गांव है। वहाँ पर आपको ये aabhaneri chand bawdi मिल जाएगी। इसका निर्माण नौवीं सदी में राजा चांद द्वारा किया गया था। अगर दोस्तों आप aabhaneri chand bawdi नहीं देखी अभी तक तो आपने तो आपने अभी तक कुछ भी नहीं देखा। तो आप राजस्थान आए तो ज़रूर आएँ एक बार। चलिए मैं आपको सामने दिख रहा हर्षद माता मंदिर दिखा देता हूँ।
ये हमारे भोले बाबा का मंदिर है और यहाँ पर आपको सामने दिख रहा होगा ये गुम्बद और ये मंदिर के बीच का पोर्शन है और वो सामने विराजमान है हमारी माता, हर्षद माता। और यहाँ पर भी उसी तरीके से नक्काशियाँ बनाई गई हैं। ये मंदिर के अगल-बगल का चारों तरफ का हिस्सा है, जहाँ पर बिल्कुल उसी तरीके से नक्काशियाँ निर्मित की गई हैं। दोस्तों, अगर व्लॉग अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe.